जी तो व्यूवर्स, charsi karahi बन रही है आज food is life channel पे। ये यूट्यूब channel मेरा है और मेरा नाम है साइमा कैसर। तो देखते हैं कैसे बनती है, बड़ी शानदार बनेगी इंशाअल्लाह ताला, गारंटी से टेस्टी और बहुत ही फ्लेवरफुल karahi बनने वाली है। इसके लिए लूँगी मैं एक पैन और उसमें ऐड करूँगी चार कप ऑयल। व्यूवर्स, ये charsi karahi बनाना बहुत ही आसान है। फ्यू स्टेप्स हैं जो आप सीख लेंगे तो हर रोज़ हर दूसरे दिन मज़ेदार सी karahi बना के अपनी फैमिली को देंगे तो आपकी फैमिली आपकी तारीफ़ करेगी। और अगर आप तारीफ़ पाएँ तो मेरे channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैंने डेढ़ किलो chicken के karahi कट कटवा लिए थे और अब इन्हें ऐड कर रही हूँ उसी तेल में। इसमें ऑयल ज़्यादा जाएगा फ्राई के लिए। फ्राई के बाद हम इस ऑयल को रिमूव कर देंगे और जितना हमें रिक्वायर होगा उतना ऑयल हम इसमें दोबारा से ऐड कर लेंगे।
लेकिन अगर कुछ लोग कॉन्शियस होते हैं अपनी हेल्थ के बारे में या फिर अपनी फ़िटनेस के बारे में तो वो दोबारा ऑयल ऐड ना करें। chicken पीसेस को हम अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे ताकि किसी भी तरफ से इसमें कच्चापन ना रह जाए। व्यूवर्स, charsi karahi बहुत टेस्टी बनती है और karahi के जो काइंड्स हैं या किस्में हैं ना, उसके अंदर ये मेरे ख़्याल में तो हाई लेवल पे इसका टेस्ट है। आप दावतों के लिए और अपने फैमिली के लिए अक्सर इसे बनाएंगे इंशाअल्लाह ताला, जब आप ये रेसिपी सीख जाएंगे।
chicken को फ्राई करने के दौरान फ्लेम जो है वो हम हाई रखेंगे। chicken हमारा अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। अब हम इसके अंदर से फालतू ऑयल जो है वो रिमूव कर लेंगे। ये तो है कि chicken charsi karahi बनाने के लिए हमें स्टार्ट में ज़्यादा ऑयल ही इस्तेमाल करना पड़ेगा। जब हम इसे रिमूव कर लेंगे तो इसमें ऐड करेंगे बारह तेरह लहसुन के जो जवे हैं
चॉप करके।
इसके बाद ऐड करेंगे तीन पाव टमाटर जो कि हाफ़ में मैंने कट कर लिए थे और उन्हें उल्टा इसलिए रख रही हूँ ताकि जब स्टीम इनको मिल जाए तो इनके ऊपर से छिलके उतारने में आसानी हो जाए। इनके बाद बारी है चार से पाँच ग्रीन चिलीज़ की। इनको भी मैंने हाफ़ में कट कर लिया था और डेकोरेट तो कर रही हूँ लेकिन इनको मिक्स ही करना है इसके अंदर। इस वक्त इनका फ्लेवर चाहिए, थोड़ा सा पानी ऐड कर दूँगी जस्ट कि ये chicken जो है वो नीचे ना लगे और जल ना जाए। अब इन्हें हम ढाँप के थोड़ी देर के लिए पकाएंगे, लेकिन उससे पहले हम वन टेबल स्पून सॉल्ट जो है वो इसके ऊपर ज़रूर ऐड करेंगे। नमक पहले ऐड करने का ये फ़ायदा होगा कि ये स्टीम के दौरान ही chicken में और टमाटरों में अच्छी तरह से जज्ब भी हो जाएगा और इन्हें सॉफ्ट और टेंडर होने में भी हेल्प देगा। इसे हम मीडियम टू लो आंच पे पकाएंगे।
charsichicken के लिए अच्छा सा सैलड होना भी ज़रूरी है और अच्छा सा रायता भी। तो दोनों चीज़ें मैं यहाँ पे आपको बता देती हूँ किस तरह बनाती हूँ मैं इसके लिए। दो मीडियम प्याज लिए थे मैंने और उनके थिन स्लाइसेस यानी कि बारीक कतले काट लिए हैं और उनको मैंने ठंडे पानी में सोक कर दिया है।
तो चलिए व्यूवर्स देख लेते हैं कि टमाटर और chicken जो है और चिलीज़ जो हैं हमारी गल चुकी हैं। हम वाकई ये सॉफ्ट हो चुकी हैं, टेंडर हो चुकी हैं और इनके ऊपर से अब हम छिलका जो है टमाटरों का रिमूव कर लेंगे। टमाटरों का छिलका जल्दी से गलता नहीं है, मुंह में भी आता है, तो इसलिए इसे रिमूव करना बहुत अच्छी बात होती है, क्योंकि टमाटर जो बाकी रह जाते हैं ना वो अच्छी तरह से टेंडर सॉफ्ट हो जाते हैं, उनका मसाला बहुत अच्छी तरह से बन जाता है। एक काम हमने याद से करना है कि एक चारकोल का पीस लेकर उसे आग पे साइड पे रख देंगे, ताकि जिस वक्त हमारी कढ़ाई तैयार हो जाए तो उसे अरोमा देने के लिए हम उस जलते हुए चारकोल को यूज़ करेंगे। इन टमाटरों को हमने अच्छी तरह से क्रश कर लेना है। इनका असल में हमने मसाला बनाना है, ये नज़र नहीं आने चाहिए। आ, लाइट सा मसाला होता है इसका, बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन सारा अरोमा जो है वो इन बोटियों में चला जाएगा और यही charsi karahi का जो असल जो है ना वो जायका और टेस्ट है। karahi बहुत मज़ेदार होती है। इसके लिए आप रोगनी नान और दूसरे नान भी यूज़ कर सकते हैं, सादे जो होते हैं तिलों वाले। अब मैं ऐड कर रही हूँ इसमें कश्मीरी चिल्ली पाउडर, तकरीबन एक टीस्पून के करीब, जस्ट कलर के लिए ऐड हो रहा है, जायके के लिए नहीं। इसके अलावा मैं ऐड करूँगी गरम मसाला तकरीबन दो टी टीस्पून के करीब। कढ़ाई को हमने अच्छी तरह से भूनना है और इसको स्टर फ्राई करने के दौरान हमने इसकी मसाले को ख़ास तौर पे पीसते चले जाना है। हमारी charsi karahi तो तकरीबन बनने वाली है, तो मैं जल्दी से जो चारकोल का पीस है उसको आग पे रख देती हूँ ताकि ये अच्छी तरह से बर्न हो जाए और मैं बाद में इसे यूज़ कर सकूँ। वाह जी वाह, हमारी charsi karahi की तो बड़ी ज़बरदस्त सी लुक आना शुरू हो गई है और एक ज़बरदस्त और टेस्टी सा अरोमा फैला हुआ है और जो मैंने चारकोल रखा है उसकी खुशबू भी फैलना शुरू हो गई है। एक्स्ट्रा ऑयल में से मैंने थोड़ा सा ऑयल दोबारा से ऐड किया है क्योंकि मुझे लग रहा था कि ये थोड़ा कम है। ऐड कर दिया है मैंने हाफ़ कप ऑफ योगर्ट, यानी कि आधा कप दही, और उसको मैं अच्छी तरह से पहले एक साइड से ही पकाने की कोशिश कर रही हूँ ताकि जब ये अच्छी तरह से घुल जाए तो मैं सारी कढ़ाई में इसे ये देखिए मिक्स कर रही हूँ अच्छी तरह से। इसकी बुनाई ही इसका सब कुछ है, आप समझिए कि इसको भूनते जाएंगे तो अच्छी सी कढ़ाई तैयार होगी। इस वक्त मैंने इसमें ऐड किया है वन टेबल स्पून कोरिएंडर पाउडर, यानी कि खुश्क सूखा धनिया पिसा हुआ। इसके अलावा क्यूमन पाउडर यानी कि ज़ीरा पाउडर है दो टीस्पून के करीब। सब्ज़ मिर्चें ऐड किए हैं मैंने फ्लेवर के लिए, आप चाहें तो ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। और इनको मैंने हाफ़ में कट किया था। और इसकी जान जो है फ्लेवर की वो है काली मिर्च पाउडर में, यानी ब्लैक पेपर पाउडर, तो वो मैंने एक टेबल स्पून भर के ऐड किया है। मुझे ख़ुद भी ज़ाती तौर पे इसकी खुशबू बहुत अच्छी लगती है। अब अच्छी तरह से कढ़ाई को मिक्स कर दीजिए सारे मसालों के साथ और सारे मसाले इसमें जज्ब हो जाएंगे। हमारी कढ़ाई तकरीबन तैयार हो गई हुई है और हमने इसको अच्छी तरह से भून के अच्छा सा गार्निश भी करना है इंशाअल्लाह ताला। और आप ये बनाएंगे, यकीन कीजिए बहुत बहुत मज़ा पाएंगे इंशाअल्लाह।
ये मैंने ज़्यादा ज़्यादा इसका मज़ा इन्हेंस करने के लिए चटखारेदार और टेस्टी सी karahi को और अच्छा सा एक अरोमा देने के लिए देसी घी ऐड किया है। मक्खन भी ऐड कर सकते हैं, बालाई भी ऐड कर दें, लेकिन देसी घी ही इसमें बहुत टेस्टी लगेगा। अब वो बर्निंग कोल यानी कि जो मैंने कोयला अच्छी तरह से गर्म कर लिया था, वो मैंने एक चम्मच रख के उसके ऊपर रख दिया है। मैंने कोई फॉयल पेपर वगैरह नहीं यूज़ किया, सिंपल एक स्पून के ऊपर वो कोयला रख दें और उसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल ड्रॉप करें तो वो धुआं जो है वो फैलना शुरू हो जाएगा। उसको जस्ट रखने के लिए हम उसे कवर कर देंगे एक लिड के साथ। जनाब इधर मैं बना रही हूँ स्पेशल सा सैलड इस karahi की शायान शान जो होना चाहिए। तो इसके लिए मैंने जो रेड कैबेज या पर्पल कैबेज होती है उसके चंक्स ले लिए हैं, उसे चॉप कर लिया है। हाफ़ कप के करीब मैंने ली थी ये। और इसी तरह ग्रीन कैबेज यानी कि बंद गोभी जो सब्ज़ आम होती है जो यूज़ होती है उसको भी हाफ़ कप ले लेंगे। सैलड शानदार होना चाहिए, रायता शानदार होना चाहिए, नान मज़े के होने चाहिए, तब charsi karahi का तो जी एक टेस्ट ही या मज़ा दुबाला हो जाता है। और ये है भी एक स्पेशल टाइप ऑफ़ karahi. आम कढ़ाइयाँ तो बनाते ही रहते हैं, ये भी बना के देखें आप मेरी रेसिपी के ज़रिए से। और ये मैंने ले लिया है यहाँ पे हाफ़ कप के करीब ही लूँगी कुकम्बर या फिर इसे आ, क्या खीरा कहते हैं, हाँ जी खीरा जो है वो ले लेंगे हाफ़ कप के करीब। और सलाद क्योंकि हमें अच्छा सा चाहिए तो इसमें लेमन ज़रूर ऐड होगा। मैंने एक देसी लेमन लिए थे, बड़े जूसी थे, बड़े अच्छे थे, आर्टिफिशियल नहीं थे, तो उनके चार पीसेस कर लिए हैं। इसी तरह जो मैंने प्याज सोक करके रखे थे पानी में, अब अच्छी तरह से वो खिल चुके हैं, फ्रेश हो चुके हैं, तो उनको भी मैं सैलड में ऐड कर लूँगी और अच्छी तरह से इनको मिक्स करूँगी। लेकिन थोड़ी सी मैंने इसको और चटपटा बनाने के लिए ग्रीन चिलीज़ को हाफ में काटा है और उसे ऐड कर लेंगे इसमें। इंशाअल्लाह ताला मेरी ये रेसिपी आपको बहुत अच्छी लगेगी और मुझे यकीन है कि आप कंजूसी से काम नहीं लेंगे और मेरी रेसिपी को लाइक भी करेंगे, अपने दोस्तों में शेयर भी करेंगे और इंशाअल्लाह ताला मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे ताकि आप मज़ीद अच्छी सी रेसिपीज़ जान लें। मेरा मूड है कि मैं बहुत ही डिफरेंट रेसिपीज़ ही ऐड करूं ताकि आम रेसिपीज़ तो हम हर वक्त देखते रहते हैं, चलें कोई ख़ास जो है वो हम सीख जाएं तो हमारे घर वाले खुश हो जाएं। इसी तरह रायता बना रही हूँ। मैंने एक कप दही लिया है, दही के अंदर मैंने मिल्क ऐड किया हाफ़ कप और इसमें नमक टू टेस्ट आप ऐड कर लें और क्यूमन पाउडर यानी कि भुना पिसा हुआ ज़ीरा पाउडर जो होता है वो मैंने इसमें वन टीस्पून ऐड कर लिया है। इन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। ये रायता भी आप चावलों के साथ भी यूज़ कर सकते हैं और karahi के साथ भी बहुत बहुत टेस्टी लगता है। तो लीजिए, थोड़ी सी मेहनत के बाद हमारे पास रायता और सलाद हमारी कढ़ाई के शायान शान या उसे कम्प्लीमेंट करने के लिए तैयार हैं। थोड़ी सी मेहनत से हमारी फैमिली और फ्रेंड्स जो हैं वो अच्छी तरह से खुश हो सकते हैं, उनके दिल राज़ी हो सकते हैं। ये हमारी कढ़ाई देखिए कितनी प्यारी लग रही है, बोटियाँ टूटी नहीं हैं, हमने बहुत केयरफुली इनको डील किया था। तो इनके ऊपर मैंने जिंजर के जो हैं वो स्लाइसेस, थिन स्लाइसेस यानी बारीक स्लाइसेस ऐड किए हैं, हरी मिर्चें ऐड किए हैं, धनिया फैला दिया ऊपर। तो ये लीजिए, ये हमारी जो है ना शानदार सी चरसी टिक्का कढ़ाई रेडी है। उम्मीद है आपको ये पसंद आई होगी और अगर आप बनाएं खाएं मुझे दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं और काम कर सकूं और रेसिपीज़ आपके साथ शेयर कर सकूं। अल्लाह हाफिज़।